हेलो और वेलकम तो आवर यूटूब चैनल कंप्रेशन कम्यूटी आएम मजीद कुमार फेकल्टी ओफ इंग्लिस लेंग्विज तुदे इस आर फिप्ट लेक्चर अब सब्जेक्ट वब एक्रिमेंट आज हम लोगों का सब्जेक्ट वब एक्रिमेंट का ये पाच्वा ले इसके पहले के कई क्लासेस में हम लोगों ने सब्जेक्ट वब एक्रिमेंट के रिगार्डिंग सब्जेक्ट वब एक्रिमेंट से जुड़े हुए कई रूल्स को कई कॉंसेप्ट को सीखा था ठीक है जिसमें वर्ब उसके नमबर उसके टेंज सब्जेक्ट का डिफिनिश subject का sentence में अस्थान कहा कहा होता है subject को identify करने के tricks को और बड़े-बड़े sentences में आसानी से हम लोग subject को कैसे identify करें ये चीजे ठीक है उसके बाद object, object के type, complement, object और complement के बीच के difference इन चीजों को सिखा था और उसके बाद हम लोगोंने subject or agreement के कई important concepts and rules को सिखा था तो आईए आज के इस class को हम लोग आगे यहां continue करते हैं लेकिन पहले की भाद थी आज के इस class को start करने के पहले हम लोग अपने पिछले class के एक short glimpse को देखते हैं तो चलते हैं, शुरुवात करते हैं देखें, पिछले class में हमने आपको यहां से पढ़ाना जुरू किया था ठीक है, that is subject of agreement के fourth class में, lecture four में हमने आपको बताया था कि यदि कोई number या digit किसी भी sentence में subject का role play करें तो उसको मानते हैं singular, वह देते हैं singular, जैसा कि यहां पे आपको confusion होता है कि 420 अपने आप में, हम मैंसे कई बच्चों को लगता है, 420 अपने आप में plural है, ठीक है, और 420 का यूजदी किसी नाउन के सांथ कर लिया जाता है, तो फिर यही हो जाता है plural, लेकिन आगे आप देखें, यहां पर यह हो जाता है singular, और इसके कुछ और examples में आपको दिये थे like this है, यहां पर और इसके reference में हमने आपको बताए था कि measurement के जो unit होते हैं जैसे कुछ measurement के unit जिनको आप बच्चपन से जानते हैं, score, dozen, hundred, thousand, million, billion, etc. इनके बारे में आपने बच्चपन से पढ़ा है कि यदि इनके पहले कोई numeral adjective आता है और यदि इनके पहले कोई number या डिजिट नहीं होता तो इनके लास में लगता है ऐसा आप बच्चपन से जानते हैं अब आपके सामने नया confusion यहां create होता है कि एक किलोमेटर भी क्या है एक measurement का जूनिट है तो किलोमेटर हो, लीटर हो, सेंटिमीटर हो, इन्च हो वगेरा वगेरा तो इनके पहले जो number या digit लगता है यह यदि more than one entity को represent करता है तो इसमें CS लगता है और इनके पहले आने वाला जो number या digit होता है वो यदि single entity को represent करता है तो इसमें CS नहीं लगता ठीक है और तब उसी के according इसके बाद आने वाला verb singular या plural होता है ठीक है इन चीज़ों को हम लोगों ने सीखा था पिछले class में और फिर उसके बाद हमने आपको यहाँ पर बताये था some हो all हो plenty हो इनके बाद यह दी off आए तो इनके बाद आने वाला noun जैसा होगा that is इनके बाद सब्जक्ट जैसा होगा वैसे ही इनके साथ वर्व हम लोग यूज करते हैं ठीक है फिर आगे बढ़ते हैं से हम लोग इसके बाद फिर हमने आपको बताया था कि यदि कोई विदो सब्जक्ट as well as with together with all together like unlike rather than led by governed by in addition to accompanied by ऐसे सब्दों से जुड़ा हो besides besides ऐसे सब्दों से जुड़ा हो then the word will agree with the first one तो ऐसे किसी भी वर्ड से यदि कोई भी दो सब्जेक्ट जुड़ा हो तो यहां जो वर्ब आता है यह वर्ब agree करता है इस first वाले subject के according that is यह पहला singular तो यह singular और यह plural तो यह भी plural ठीक है इस second वाले के singular यह plural होने से इस वर्ब प ठीक है फिर इसका कुछ example हम लोगों ने लिया था और फिर उसके बाद हमने आपको बताए था कि कोई भी दो noun कोई भी दो common noun आपस में and से जुड़ा हो कोई भी दो singular common noun आपस में and से connected हो जुड़ा हुआ हो और article का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ पहले वाले noun के पहले किया जा यू उसके बाद फिर हमने आपको को distributive के बारे बताए था कि ये चारे के चारोड बते हैं और उसके बाद आने वाला सब कुछ कैसा होता है singular होता है फिर इसके बाद हमने आपको बताए था कि यदि इस distributive को आपस में and से और से कॉमा से या किसी conjunction का use करके आपस में connect किया जाए जोड़ दिया जाए इसके बाउजूद इसके बाद आने वाला subject और verb सबका सब कैसा रहेगा singular रहेगा फिर इसके बाद हमने आपको बताए था कि इनका प्रयोग को रिलेटिव कंजक्शन की रूप में भी होता है और जब यह को रिलेटिव कंजक्शन का रोल प्ले करते हैं या दूसरे आसान से बहासा में सब्दों में हम इसको explain करना चाहें तो हम लोग का सकते हैं कि यह जो को रिलेटिव कंजक्शन है इनका जो दूसरा पार्ट होता है यानि कि जो राइट साइड वाला पार्ट होता है इनके बाद यहां जो भी subject आएगा देट इस और नौर यह बट ऑल्सो के तुरंत बाद यहां पर जो भी subject आएगा देट इस नाउन या pronoun आना चाहे तो आ सकता है basic आ सकता है किंतो उसको रहना होगा plural और तब ऐसे condition में यह dummy हो जाता है और यहां आने वाला verb इसके according नहीं बलकि इसके पहले आने वाले noun या pronoun के according होता है चुकि यह हमेशा और हमेशा रहेगा plural इसलिए इस condition में यहां पर आने वाला verb भी हो जाता है plural ठीक है और फिर relative pronoun को समझाने के लिए हमने आपको इसका reference दिया था जो हम लोग इसके पहले के classes में पढ़ चुके और उसके बाद फिर हमने आपको बताया था कि यदि कोई भी relative pronoun हो, who, which, that, who, whom, in, what का ज्यादा तर यूज relative pronoun के रूप में आपके exam में देखने को मिलता है तो इसके reference में हमने आपको कहा था हमने आपको बताया था कि इनके तुरंद पहले maximum cases में इनके तुरंद पहले यहां पे जो भी noun या प्रून या प्रून यूज किया जाता है यह इस relative pronoun के antecedent का काम करता है ठीक है और इसी noun या pronoun के according यहां पे आने वाला verb guide होता है तो वो singular तो यह singular यह plural तो यह भी plural ठीक है बाद समझ में आए तो maximum chances में क्या होता है कि who, which, that whom, whose और इन में से भी यह जो who, which, that है इन तीनों का ही सबसे ज्यादा यूज आपके एक्जाम में देखने को मिलता है तो who, which, that के फुरंत बाद आने वाला जो वर्भ होता है यह इनके ठीक पहले आने वाले नावन यह प्रणावन के according 99% cases में गाइड होता है ठीक है और फिर इसके बाद हमने आपको बताया था पिछले क्लास क्लास में चलते चलते कि जो collective noun होते हैं collective noun जैसा रहेगा वैसा वो लेटा ठीक है तो पिछला क्लास हमारा यहीं तक का था अब आईए आज के क्लास को हम लोग यहां के आगे पढ़ना शुरू करते हैं कुछ नए concept के साथ तो देखें पिछले क्लास में हम लोग उन्हें यह rule number 22 तक पढ़ाता है ठीक है और यहां तक की चीजों को आज हमने आपको in a brief remind करवा दिया तो आई अब इसके आगे हम लोग नए rule से पढ़ना शुरू करते हैं अब देखें हमारा अगला rule क्या है अब हम लोगों को यहां से पढ़ना demonstrative plus verb demonstrative सबसे पहले क्या होता है तो जैसा कि पिछले क्लास में हमने आपको बताया each every either neither यह चारो के चारो क्या होते हैं distributive होते हैं इन दे सेम होए आप इनको बच्पन से जानते हैं और इनके बारे में आपने बच्पन से सीखा हुआ भी है क्या सीखें हैं भाई कि सबसे पहले तो यह this that these और यह those यह चारो के चारो कहलाते हैं demonstrative ठीक है यह चारो के चारो क्या होते हैं demonstrative होते हैं तो इनको आप बली बानते जानते हैं बच्पन से अब आए इनके आगे थोड़ा हम लोग उसे एकने का प्रयास करें इन दोनों के बारे में हम सब लोग जानते हैं कि यह दोनों के दोनों क्या होते हैं तो यह दोनों कैसे होते हैं तो यह दोनों कैसे होते हैं प्लूरल होते हैं ठीक है अब यहां से थोड़ा और आगे निकलते हैं लोग आप यह भी जानते हैं कि इस अब इनका concept क्या ही आखता है कि जो इस और दय के बाद आने वाला subject और वो अब सब का सब कैसा होता है singular होता है जबकि इस these और those के बाद आने वाला subject और वो अब सब का सब कैसा होगा plural होगा ठीक है बस इतना ही असान सा concept आपके exam में पूछा जाता है तो आईए बिनको थोड़ा हम लोग समझना शुरू करते हैं चलते हैं बोड की तरफ और यूज करें एक दो example कैसा हम लोग इनको देखें जैसे this boy is not this boy is not यह देखें दोज students those students are not are not serious अब इन दोनों ही sentences में आप जरा ध्यान से देखें यहां पर क्या दिखाए दिया देखें देश के बाद देखें यह क्या है नावन है यानि subject है तो यह कैसा है singular है हम उपर में एस वर्ड का बताया भी नीचे बाले में देखें यह दोज दोज के बाद यह क्या रहा है नावन है यह कैसा है plural है यह क्या है और यह दोनों के ट्यूनिंग भी करेक्ट है तो इस पर बेस्ट कुछ कोश्चन भी हम लोग करेंगे लेकिन उसके पहले हम लोग यहां पर एक अगले रूल को सीखते चलें देखें यहां पर सामने लिखा हुआ है सब्जेक्ट ओफ स्टडी के साथ वर्ब कैसा यूज करते हैं सबसे पहले हम लोग सीखें सब्जेक्ट निकल निकल मैच परते हैं आपने बच्पन से पढ़ा है अर बड़ा होके थोड़ासा आगी बढ़ते हैं लोग तो हम को और ऐसे सब्जेक्ट सुनने को से शेखने मिलते हैं जैसे phonetics जो आपके exam में बार-बार पूछा जाता है linguistics यह आपके exam में बार-बार पूछा जाता है तो अब यहाँ पे confusion यह create होता है कि कुछ ऐसे subject होते हैं जिनके last में aces लगा होता है और कुछ ऐसे subject होते हैं जिनके लास्ट में SES नहीं लगा होता है ठीक है तो हमारा आपका जो common mindset होता है जो common human mindset होता है वो यह कहता है कि noun class में SES लगा हुआ है that is plural है जबकि हमेशा ऐसा नहीं होता है तो phonetics class में चुकि SES लगा हुआ physics class में S लगा हुआ है तो हमें से कुछ लोगों को confusion होता है कि इसके लास्ट में S लगा है that is plural है और इसके थांग हमें plural वर्व यूज करना चाहिए बट ऐसा होता नहीं है ठीक है subject of study चाहे जो भी हो उसके end में SES लगा हो या नहीं लगा हो वो subject of study है तो हमेशा और हमेशा रहेगा singular और वर्व लेगा singular बात समझ में आई ठीक है चलिए तो अब इनका एक example लेते हैं लोग और example के लिए चलते हैं हम लोग फिर से board की तरफ जैसे यह देखें physics ठीक है अब physics के साथ हम क्या यूज करें is और वाज वर्व या हैज है क्योंकि singular बाइगा तो में वर्व यह हो तो में वर्व के साथ हम लोग क्या यूज करेंगे फॉर्स फॉर्म या फिफ फॉर्म यह यह आपको सब्सक्राइब करना है तो हमने आपको क्या पता है सब कैसे होते सिग्वलर कैसा लेंगे सिंग्वलर तो हम यहाँ पे Whoa और यह और यह और चेमिर रहेड़र ऑच आcak ऊणृम हो जाएंगा और सी प्रकार से hot और लिंग्विस्टिक्स यह दोनों आपके एक्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं थोड़ा सा अनकॉमन है हमें से कुछ लोग इसको नहीं जानते हैं इसलिए इसको बार-बार आपके एक्जाम में रिपीट किया जाता है पूछा जाता है यूज किया जाता है ताकि आप बढ़ते हैं यान से हम लोग kyo और अब हम भुधे चलते हैं फिर से चलमाइब और और स्लाइड में इन सारे सश्लाइट करें तो जल्दी से हैप करें तो आजिए इनको हम लोग क्या करना चाहिए पहला कॉस्छन मैंतेमेटिक्स सब्जेक्ट ऑफ इस्टडी है तो गॉर्भ कैसा लेगा सिंगुलर और को क्या बना दें नेक्स चक़ूंट नमब 2 में देखें पॉलिक्स पॉलिक्स विक्या है सम्जेक्ट ऑफ स्टड़ी है तो इसके साथ भी वर्प को क्या बनाते हम लोग सिंगुलर बनाते हैं कोशन नमबर त्री में चलते हैं फिर से मैथमेटिक्स है वर्प कैसा लेगा सिंगुलर तो इसके साथ भी आर की जगह इस बोट को थोड़ा सा क्लीन किया जाए नेक्स्ट यहां तक है फॉ क्लियर अफ़ चलते हैं से फिर आगे इसके पहले देर वाला जो क्विशन था उसको थोड़ा हम लोग सॉल्व करते चले तो आए यहां पर और फटा-फटा इसका स्क्रीन सोट ले हैं अब आईए इनको हम लोग साथ-साथ सुरू करना सुरू करते हैं यहां देखे दिस दिस के बाद बुक कैसा है सिंगुलर वर्प कैसा है सिंगुलर तो यहां तक के पार्ट में कोई एरर नहीं इसका आंसर क्या बनना चाहिए तो ऑंसर बनना चाहिए अगर देखिए ओन उप लगा हुआ है वन अ मुस्ट्स उलिट यह देखिए वन और अने वाला नावन यह प्रोणन इसके बाद देखिए और तौन अनना प्रोणन कैसा हुने जैए अनिसके इसके एकॉर्डिंग अब यह morality कैसा है singular morality कौन सा ना हुना abstract ना हुना abstract यानि कि uncountable uncountable यानि singular भब लेगा singular तो वह यहां यूज किया गहा है singular that is कि question number one में कहीं कोई error नहीं है इसका answer क्या बनेगा option number d that is no error next यहां से आगे बढ़ते हम लोग चलते question number two में this is the age of one of the greatest discoveries देखिए one of के बाद यह discoveries आ गया अब फिर देखिए यह that relative pronoun तो यह जो who which that होता है इसके तुरंद बाद आने वाला जो noun होता है किसके according होता है इनके तुरंद पहले आने वाले noun या pronoun के according तो यह discoveries कैसा है प्लूरल इसलिए यह जो है इसको क्या करना होगा तो इस है इसको convert करना होगा है में that is कि इस question का answer क्या बनेगा option number c और देखिए अभी अभी जो हम लोगों ने सीखा था यह देखिए this is sentence में that is question number two में यह जो this है यह जो given है this यह this काम कर रहा है subject का यह होता है singular वह लेता है singular तो इन दोनों की tuning कैसी है correct तो यह पार्ट correct हो गया next word को clean करें आगे चलते हैं यह देखिए दोज दोज के बाद क्या गया box कैसा ही है plural तो यह पार्ट तो correct हो गया अब आगे वर्ब को check करें there are वर्ब का पार्ट भी कैसा है correct ठीक है तो बाकि हमें कहीं कुछ करने की जरूरत नहीं आंसर हमारा क्या बनेगा हमारा आंसर बनेगा no error ठीक है अब आपने से कुछ बच्चों के मन में यहां पर डाउट आ सकता है we are keeping तो भही इसका subject ही है अब आपने से कुछ बच्चे से confused हो जाते हैं कि यहां पर लिखा हुए we are मतलब इसको आप नजर अंदाज कर देते हैं ignore कर देते हैं और आप इसको मान लेते हैं तो आप ऐसी गलती नहीं करेंगे अब आज के बाद कम से कम इसका मतलब होता है we are इसका मिन क्या होता है we are ठीक है तो यहां से आगे निकलते हैं लोग चलते हैं next question में question number four में देखे हमारा question number four क्या है I want to make sure that the car back there isn't following इसमें ऐसा कुछ है नहीं यह इसका subject है ठीक है अब कार कार के according कैसे होगा isn't following follow नहीं कर दा following us ठीक है तो इसमें कोई error नहीं है इसका answer बनेगा हमारा no error next तो इसके आगे चलते हैं हम लोग अब कुछ और नहीं रूल की तरफ अब यह mathematics तक हम लोग सीख चुके थे अब हम लोगों को यहां से सीखना है तो यह rule भी देखेंगे और इस rule के बाद एक और rule है यह भी that is rule number 3 और 4 इन दोनों को हम लोग एक साथ पढ़ने का प्रयास करेंगे तो 3 क्या है 4 क्या है अब आईए इनको हम लोग थोड़ा सीखना शुरू करते हैं इसमें confusion क्या है इसको भी सीखते हम लोग इसको भी हम लोग देखते हैं तो जराद ध्यान से देखिए और इनको समझने का प्रयास कीजिए क्योंकि इन में थोड़ा सा confusion होता है और हम में से कुछ लोग इसमें confuse करके गलते करते हैं अब देखिए concept क्या है हमने आपको पहले से बता रखा है कि किसी भी sentence का ऐसा format होता है जिसको आप बच्पन से जा प्रोनाउन ठीक है यह सारी बात है हमने आपको पहले से बता रखी अब इसमें सीखना यह है कि यदि किसी भी sentence का subject noun या प्रोनाउन होता है तो हम लोगों ने यह जो sentence पढ़ा है to walk is good for exercise ठीक है swimming is a good exercise ठीक है इस टाइब के जो sentences हम लोगों ने पढ़े हैं तो इसमें यह क्या है भाई यह क्या है भाई तो इसके बारे में हम लोग यह भी बच्पन से सीखते आए हैं जांकते आए हैं यह इनका कुछ idea आपको पहले से है कि इसको हम लोग क्या करते हैं तो इसी को हम लोग करते हैं वर्ब की फॉर्ट फॉर्म कौन से फॉर्ब करते हैं इसको वर्ब की फॉर्ट फॉर्म लोग कहते हैं अब confusion यहां पर create हो गया कि यदि किसी भी sentence का subject सिर्फ और सिर्फ नाउन या प्रोनाउन हो सकता है तो यह क्या हो रहा है यह two plus verb की first form यह वर्ब की fourth form आ सब्जेट के रूप में यूज क्यों होता है कैसे होता है इन सारी बातों को आई हम लोग यहां पर आराम से सीखते हैं तो देखिए इनका concept कुछ ऐसा है कि टू वॉप कि इन दा मॉर्णिंग कि इस कि यूजफूल कि इस यूजफूल कि फॉर एवरिवन कर एवरिवन निग्स एक हार एवरिय। देखिए हम लोग श्यूम्म श्यूम्मम इस अ गूट एक्सिरी एक्सिरी तो प्लाइब है टो मैंनि तो मैंने रेक्डें युर यूर है एक्रिक है अब इन दोनों ही sentences मज़रा ध्यान से देखिए ये हमें क्या दिख रहा है और ये हमें क्या दिख रहा है तो clear सी बात है कि ये हम सबों को दिख रहा है verb की four form और ये उपर वाला हम सबों को दिख रहा है two plus verb की first form यहीं बात है यही हम सम्भों को यहां पे दिख रहा है अब ज़रा ध्यान देजे हमने आपको subject of agreement के first lecture में पढ़ा रखा है कि यदि आपको किसे बेस sentence में subject को identify करने में पहचानने में थोड़ी से मिदिक कर जाती है तो आप इसको कैसे ठीक करेंगे तो इसके लिए हमने आपको पहले से बता रखा है कि यदि आपको थोड़ा सा भी confusion हो तो आप किसको identify करेंगे आप पकड़ेंगे वर्ब को और आपको जो वर्ब दिखाए पड़ता है जिस वर्ब को आप पकड़ पाते हैं उस वर्ब को आप पकड़िए और उसके साथ attach करते यह हो या what ठीक है चलते हैं उपर वाले में what is useful for everyone answer क्या मिला walking in the morning अब फिर देखें यह क्या यह preposition है preposition के पहले यह two plus वर्ब का first form है चुकि इसका चर्चा हो रहा है यहां पे this word is discussed in this sentence तो हमने आपको subject to measurement के lecture number one में पहले से बढ़ा रखा है the person or thing which is discussed in a sentence is known as subject तो यह काम किसका करना है subject का अब यह है क्या verb है काम किसका कर दिया subject का subject का criteria है subject हमेशा या तो noun होगा या तो pronoun होगा दो ही चीज़े हो सकती है similarly यहां पे नीचे वाले में देखें what is good exercise तो answer क्या मिला swimming ठीक है अब यह भी वर्ब का fourth form है ing form है लेकिन चुकी वाक्य में इसके चर्चा की जा रही है इसलिए यह क्या हो गया हमारा subject यह बात समझ में आई तो यह भी subject हो गया अब दखिया में आप कोई two plus verb का first form हो यह वर्ब का fourth form हो that is ing form हो इनकी बारे में एक रूल है grammar का कि यदि इन दोनों में से कोई भी किसी भी sentence में या कहीं भी यह subject का रूल प्ले करें तो इसी को मानते हैं हम लोग singular क्या मानते हैं singular मानते हैं और तब इसको इसके साथ वर्ब हम लोग यूज करते हैं singular that is इसके साथ आने वाला वर्ब कैसा होगा singular होगा अब यह जो two plus verb की first form है यह यदि किसी भी sentence में subject का रूल प्ले करें तो हम लोग इसी को कहते हैं infinitive क्या कहते हैं इसी को हम लोग कहते हैं infinitive ठीक है लेकिन यदि वर्ब का fourth form किसी भी sentence में subject का रूल प्ले करें तो हम लोग इसी को कहते हैं जीरन क्या कहते हैं जीरन करते हैं ठीक है बात समझ में आ रही है तो इसको कहते हैं इन्फिनिटिव इसको कहते हैं जीरन अब यही हमारा रूल था कि कोई भी इन्फिनिटिव या जीरन किसी भी सेंटेंस में सब्जेट का रूल प्ले करें तो इसे को मानते हैं सिंगुलर और को चलते हैं इन रूल्स पे बिस condition को solve करने का प्रयास करते हैं अब ये 나올 नम्बर थ्री और रूल नम्बर 4 हम लोगों ने दोनों को सा Kauf पड़ लिया है तो इन दोनों पे best ко को हम लोग साक करने का प्रयास करते हैं पहले सुरूबर करते है इस लाइड से, तो सबसे पहले आप इनका screenshot ले ले, और screenshot लेकर आप इनका solution खुज से एक बाड करने का प्रयास करें, तो आएज़े अब, इनको हम लुख सासे हैं पर solve करने का प्रयास करते हैं, और देखें, कि इन में क्या कुछ खास है, सबसे पहले यह देखे to walk are good what are good to walk that is यह किसका काम कर दिया subject का भी है क्या infinitive तो walk कैसा लेगा singular तो आर को किसमें convert कर दे आर को convert कर दे हम लोग इसमें ठीक है next अगला to keep fast once in a week are beneficial what are beneficial to keep fast अब इसमें देखे यह to keep fast यह बना हमारा subject अब आप में से कुछ बच्चों को यहाँ पे confusion हो सकता है सर इस verb का subject क्या है to keep fast once in a week ठीक है तो ऐसे confusion से भी हम लोगों को बचना है तो आए थोड़ा सा और हम लोगों को पढ़ना होगा अब थोड़ा सा आगे जो हमें concept सीखना होगा इन सारे छोटे छोटे डाउट्स को clear करने के लिए उसको हम लोग करते है clause और sentence तो आए सबसे पहले इसको हम आपको दिखाते चले कि यह है क्या फिर साथ में इन सबों को हम लोग solve करेंगे देखें यह clause plus warm और फिर इसके बाद हम लोगों को पढ़ना है sentence plus warm तो अब इनका concept क्या है हम लोग इनकी थोड़ा सा चर्चा करें और देखें कि आकिर यह क्या है और इसका concept कैसा होता है इसका हमारे exam में पूछे गए question को solve करने में कहां तक contribution होता है इनका importance कितना होता है तो चलते हम लोग सबसे फ़ले board की तरफ और यहां से इनको समझतना सुरू करते है सबसे पहली बात की clause होता क्या है यह जो clause है यह क्या होता है या फिर यह sentence क्या होता है ठीक है तो सबसे फ़ले हम लोग इनको समझते हैं देखिए हमने आपको subject of agreement के first lecture बताया था इसको आप सब लोग बजपन से जानते भी है word क्या होता है बाई तो group of letters is called word अक्षरों के समझ को हम लोग कहते हैं सब ठीक है बट यह हिंदी का definition हिंदी grammar का definition है और दुरभागे की बात हमारे यह होती है कि English grammar को भी हम लोग हिंदी grammar से relate करके पढ़ते हैं ठीक है और इसको हिंदी grammar के तरीके से हम लोग treat कर देते हैं ऐसा नहीं करना है इंग्लिस grammar का definition है having complete meaning is known as word ठीक है having complete definite meaning is known as word and group of words having complete meaning is known as sentence जैसे हम आपको यहां पर समझाने का प्रियास करते हैं हमने आपको पहले भी बता रखा है reasoning आप पढ़ते हैं तो reasoning में आपको इस type के questions देखने को मिलते हैं अब देखें ये भी group of letters तो है ये group of letters जरूर है बट आप जरा इसमें ध्यान देजिए इसका कोई meaning नहीं निकल पा रहा है इसलिए इसको English में what नहीं कहा जाते है इसको English में what नहीं कहा जाते है ठीक है इसी प्रकार से बच्चों को जब सुरू सुरू में इसकूल में डाला जाता है प्री नर्सरी वगेरा में तो वहाँ पर उन बच्चों को alphabet और alphabet पे जो based word है उनको सिखा जाता है like a for apple, b for ball वगेरा वगेरा ठीक है तो आप जरा ध्यान देजिए हम apple, ball, cricket, dog ऐसा group of words लिख तो दे करते हैं इसलिए ऐसे group of words को हम लोग sentence नहीं करते हैं बात समझ में आई यह था किताबी भासा किताबी ज्यान अब हम लोग इन से थोड़ा सा बाहर निकलते है practical life की तरफ ठीक है जैसे आप गाना सुनते हैं तुमसे मिलना बाते करना बड़ा अच्छा लगता है ठीक है अब इस group of words का कोई clear meaning है या नहीं तो यह clear meaning दे रहा है ठीक है इसलिए इसी को हम लोग करते है sentence English में ठीक है बात समझ में आ रही है हिंदी में इसी के तरीके के जो use के जाते हैं format उसको हम लोग हिंदी में करते है work के आगे हम लोग समझें इसमें से यह कुछ सब्दों को हम remove कर हटाने तो वो incomplete meaning देगा group of words वो होगा बट अब उसका meaning complete नहीं दा जाएगा तब उसी को English में हम लो कहते हैं clause और हिंदी में इसी के equivalent form को हम लो कहते हैं उपबाब के ठीक है बात को ठीक से समझें जैसे तुमसे मिलना बाते करना देखिए यह अभी भी group of words है बट अब इस group of words का कोई complete meaning हुआ क्या नहीं हुआ ठीक है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं clause कहते हैं जैसे पंदरा अगस्त उन्हीं सो 47 को भारत को आजादी मिली यह क्या है group of words है बट यह complete meaning दे रहे इसलिए इसको हम लोग कहते हैं sentence लेकिन इसी में से कुछ word को हम रिमूब करते हैं 15 अगस repeat meaning नहीं दे रहा है इसलिए अब इसको हम लोग sentence नहीं कहेंगे इसी को हम लोग कहेंगे clause बात समझ में आ रही है ठीक है तो अब आसा करते हैं कि आप sentence और clause को अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे और इनको समझने में यह दिया आपको दुविदा हो तो आप वीडियो को थोड़ा back करके बार बार repeat करके इसको देखें ठीक है अब चलते हैं यहां से इनका concept यह है कि कोई भी sentence या clause यदि ये किसी भी sentence में subject का roll play करें किसका roll play करें यदि ये किसी भी sentence में subject का role play करे तो हम लोग इसी को मानते हैं singular क्या मानते हैं singular मानते हैं और तब इसके बाद यहाँ जो verb यूज किया जाएगा यह verb भी यूज किया जाएगा singular आप इसको ठीक से समझने का प्रयास करें अब आपने से कुछ बच्चों के मन में फिर सही एक नया confusion create हो सकता है कि एक sentence किसी दूसरे sentence का subject कैसे हो जाएगा ठीक है तो हम आते हैं example के तरफ या clause किसी दूसरे sentence का subject कैसे बन जाएगा तो इन सारे confusion को दूर करने के लिए हम लोग चलते हैं अपने next page में जैसे एक example सबसे पहले sentence और clause का है जैसे यहां पर यह रहा honesty honesty is my best policy honesty is my best policy अब आप ज़रा इसको देखे यह group of words है कि नहीं है group of words है और चुकि यह complete meaning दे रहा है इसलिए इसी को हम लोग क्या कहेंगे तो इसको हम लोग कहेंगे sentence ठीक है अब हम कहें is my opinion अब देखिए इसी sentence में हमने यहां पर is verb का use कर दिया और यहां से लेके यहां तक एक part हमने इसके साथ attach कर दिया अब is my opinion में यह जो वर्व इज है इसका किसके लिए किया गया इसको पाशाने का तरीका हमने पहले से आपको ट्रेक हमने आपको पहले से बता इसका अंसर क्या मिला इसका अंसर हम सबुको मिलता है अब देखें यह पूरा का पूरा सेंटेंस था और यह पूरा का पूरा गिवेन रहेगा उसको रखना होगा सिंगुलर और यह पहले से सिंगुलर गिवेन हो देनों के क्लियर नेक्स्ट एक और एक्जामपल लेते हम लोग whatever what ever ceases जर आप इंको ध्यान से देखिए वह जो कुछ भी कहती है क्या कहती है पता चला लेकिन यह group of words है तो यह group of words है और इसका incomplete meaning है iska complete meaning हमें नहीं दीख रहा है इसका complete meaning यहां से नहीं निकल पा रहा है इसलिए इसी कौम लोग क्या कहेंगे तो इसी कौम लोग कहेंगे clause ठीक है is correct अब जरह ध्यान देजिए इसमें फिर से वही बात हम यह दियाब से कहें कि बताइए यह जो वर्ब इस है इस वर्ब इस का subject क्या है तो फिर वही बात what is correct हमारा अंसर क्या मिलेगा whatever she says तो यह पूरा का पूरा यह जो पार्ट है यह पूरा का पूरा पार्ट है तो clause लेकिन काम किसका कर रही है अब यह काम कर रहा है subject का किसके subject का तो इस वर्ब इस के subject का रोल प्ले का रहा है इसलिए इसी को हम लोग यहां पर मानेंगे singular और यहां पर इस वर्ब हो आर हो कोई भी वर्ब लिकाओ इसको हम लोग change करके बनाएंगे singular और यदि already singular हो तो correct है plural होगा तो उसको change करना होगा change करके singular में convert करना होगा बात समझ में आ गई तो यहां से आगे चलते हैं हम लोग और अब sentence और clause का जो भी format था जो भी difference था उसको हम लोगों ने समझ लिया है तो आईए अब चलते हैं इन rules पर best question को देखते हैं और उसके बाद फिर हम लोग चलेंगे infinity और that is 2 plus V1 और V4 वाले concept की तरफ तो इन सारे question का फटा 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 पे एक बार screenshot ले और screenshot लेकि जल्दी से इनको solve करने का खुछ से एक बार प्रयास करें फिर हम सब लोग इसको साथ-साथ यही पे solve करेंगे तो आईए अब इनको आम लोग solve करना यहां से शुरू करते हैं यह देखें इन इंडिया working women lead a life of dual responsibilities are अग देखिए यह दिए आपको doubt हो यह जो verb are है इसका use किसके लिए हो रहा है इस woman के लिए हो रहा है इंडिया के लिए हो रहा है यह और भी बड़ा सा sentence given हो तो और अब भी ऐसे कई सारे confusion आप में से कुछ बच्चों को हो सकते हैं तो इसको पाचाने का तरीका आपने पहले से बता रखा है what are a bear fact तो bear fact क्या है in India working woman leader life अब इस lead का use किसके लिए किया गया था इस lead का use किया गया इसके लिए इसका subject यह था ठीक है चलिए तो यह था plural इसलिए वह है plural तो यहां तक तो ठीक है अब देखे इस आर का जो subject है वो कोने वह था तो यह in India से लेके responsibilities तक ठीक है भारत में जो काम काजी महिलाए हैं वो दो प्रकार का दो रा उत्तर दाइक तो निभाती है घर का भी काम उनको देखना पड़ता है और office का का काम भी उनको देखना पड़ता है और दोनों ही काम क भारती जो working woman होती है बड़े अच्छे तरीके से निभाती ठीक है तो यह पूरा का पूरा क्या था sentence था लेकिन यह sentence होने के बावजूद इस वर्ब आर का subject का role play कर रहा था ठीक है तो आर यहां पर correct हम नहीं बता रहे इस वर्ब का subject का role play कर रहा था अब यह था sentence और इस वर convert करना होगा इसार को convert करना होगा is clear है next चलते हैं अगले question में हम लोग मुंबई is full of tall buildings मुंबई उच्छे उच्छे मारतों से भरा हुआ है is strength of this city इस सहर का यह क्या है भाई तो मजबूरती है strength है अब देखें यह पूरा का पूरा यह मुंबई से लेके tall buildings तक यह पूरा पूरा group of words है यह sentence है और काम कर रहा है इस वर्ब के subject का तो चुकिए यह sentence था और काम कर रहा है subject का subject हो गया मानेंगे इसको singular वर्ब देंगे singular और यहां जो वर्ब यूज किया गया यह वर्ब अलड़ी है singular तो इस question number 2 के answer की बात करें तो हमारा answer क्या बनेग ठीक है option number D next board को clean करें चलते हैं आगे question number 3 में honesty is the best policy अब यहां पर आर होगा क्या नहीं होगा अब ज्यादा में discuss करने की जरूरत हमने महसूस नहीं होती है चोकि concept को यहां तक के question में हम लोगों ने काफी आसाम तरीके से detail में समझने का प्रयास किया है तो अब इदर हम she wants to be an actor यह पूरा का पूरा क्या हो गया एक sentence हो गया she belongs to lower middle class यह भी क्या हो गया पूरा का पूरा एक sentence हो गया अब इन दोनों sentences को connect कर दिया गया and से तो यह वही बात हो गई कि राम and Sam तो अब क्या लगा है is लगा है यह आर लगा है तो ऐसे sentence में ऐसे condition में इसके साथ जो वर अब कैसा होगा उससे लिखना होगा अब यहां जो गिवल वर्भ है कैसा है सेंगुलर तो इस को हम लोग किसमें कर दे आर्म है ठीक है बात समझ में आ रही है तो आप बोन को क्लीन करते हैं और चलते हैं sentence के पाले अब जो क्लॉज पर बेस्ड को बनाने थे आते हैं इधर ह पूश को कुश्चन से यहां पर आपको दिखाई दे रहें तो अब इन को सॉल्व करने का पर प्रयास करें अब आईए इन कोम लोग सॉल्व करना सुरू करते हैं the recent changes in the monetary policy हाल ही में मौनेटरी policy में किया गया परिवर्तन तो देखें यह पूरा का पूरा क्या है ग्रूप ओफ वाट्स तो है ग्रूप ओफ वाट्स है ठीक है अब यह ग्रूप ऑफ वाट्स है बट यह complete मेनिंग नहीं दे रहा है इसलिए इसको क्या बोलेंगे clause ठीक है और यह दिक хотел कि सब्जेट का रूल प्ले कर रहा है इस वॉडिक करहें इसी ही को मानेंगे इसके सांथ मैंने इसको बनां सहवार यह घा है यह जई है यह लिख गया है यह LIK कहीं कोई error नहीं बनेगा sentence का answer क्या बनेगा option number d that is no error next अगले question में चलते हैं in any case no disciplinary action are required to be taken तो आईए अब यहां से हम लोग इन सारे question को solve करना शुरू करते हैं तो सबसे पले यहां देखें the recent changes in the monetary policy यह पूरा का पूरा क्या है group of words है और यह यह पूरा का पूरा clause है क्या है group of words है बट यह complete meaning नहीं दे रहा इसलिए इसको मानेंगे हम लोग clause अब यह clause है किन्तो इस verb has के subject का role play कर रहा है तो यदि कोई भी sentence या clause किसी sentence में subject का role play करे तो मानते है singular वर्ब देते हुआ है तो इस वर्ब के section में कहीं कोई error नहीं है तो इस question का answer हमारा क्या बनेगा option number D that is no error next question number two में चलते हैं in any case no disciplinary action यह देखे यह भी क्या है group of words है अब इस verb R का यह subject है clause है इसका subject हो हो गया clause है तो होगा singular वर्ब लेका singular तो आर को convert कर देंगे इस में आर को किसमें convert करेंगे इस में ठीक है next चलते हैं अगले question में हम लोग आर डीले in taking a decision यह देखे आर डीले इन टेकिंग अडिसीजन ग्रूप आफ वार्ट्स clause है यह अब यह जो वर्ब है इसका यह subject हो गया subject हो गया तो हो गया singular वर्ब लेका singular तो कन्वे में क्या करें इस लगा दें कन्वे क्या है वर्ब का first form है वर्ब का first form कैसा होता है plural होता है उसमें CS लगा को उसको बनाते हैं हम लोग singular ठीक है next अगले question में चलते हैं लोग water and water as I see जहां तक हम देख पा रहे है केवल पानी ही पानी है अब यह क्या है group of words है ठीक है और इस वर्ब के subject का rule play करना है इस लेज को मानेंगे singular वर्ब देंगे singular तो है को convert करना होगा हमें है को किस में convert करना होगा है क्लियर है यहां तक बाते आपको आसानी से आसा करते हैं कि समझ में आ रही होंगी ठीक है फिर भी यदि रिक्कत हो तो वीडियो को थोड़ा बैक करके यह भार-बार रिपीट करके इनको ठीक से देखने का समझने का प्रयास किजिए आपके जो confusion है बिलकुल अच्छे तरीके से clear हो जाए ठीक है नेक्स्ट यहां से आगे निकलते हैं हम लोग और अब चलते हैं हमारा जो पुराना pending question बचा पड़ा है इन्फिनिटिव और जीरन पर बेस्ड उनकी तरफ तो आएए यहीं पर हम लोग देख रहे थे और यहीं पर हम लोगों को कुछ questions में problem हो रहा था जैसे यहां से to keep fast once in a week ठीक है अब जड़ा देखें आपको यह देश्मेंट टू कीप समझ में नहीं आता है तो यह तो आपको समझ में आ सकते हैं यह पूरा का पूरा क्या है ग्रूप और यह तो यह sentence है या तो यह क्लॉज है तो कोई बेसेंटेंस हो यह क्लॉज हो वह यह किसी भी sentence में subject का रोग क्लिक करें तो मानना है similar वह देना है singular तो अब इस आर को किस में convert कर दें इस में clear नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं चलते हैं question no.3 में तो practice more and more तो practice more and more तो have को क्या कर दें हैस कर दें next to verify whether an AR has been credited अब यह हैस का तो हो गया यह यह जो है जाया an AR के coding आया has been credited or not so that we can avoid prevailing errors तो इसमें कहें को error है है नहीं इस cancer बने का option no.d no error next question no.5 to verify ARs history of specific customers to get अब आप में से कुछ बच्चों के मन में यहाँ पर खयाल आ सकता है answer to get की जगह gets कर दें आप gets नहीं कर सकते चोंकि यदि कहीं भी two के बाद अगर वर्ब की first form लिखी हुई है कहीं भी आपको two के बाद वर्ब का first form दिखाई दे तो इसको subject के singular या plural होने से कोई एतराज नहीं होता है और इसका प्रयोग model auxiliary work की तरीके से singular या plural दोनों ही प्रकार के subject के साथ समान रूप से किया जाता है ठीक है बात समझ में आ गई तो यहाँ पे इस section में कहीं कोई error नहीं है यह section हमारा correct हो गया और बाखी आगे के section में भी कहीं कोई error नहीं है तो इसका भी answer बने का option number d that is no error तो question number five का answer होगे no error चलते है six में to search for credit numbers apply अब देखें यहाँ पे to search for credit numbers अब यह apply क्या है वर्ब है तो इस apply को क्या करना होगा वर्ब के fifth form में convert करना होगा that is apply की जगह applies ठीक है next apply को applies में convert कर लीज़े next to print DESC invoices are यह देखे अब इसके साथ वर्ब कैसा आएगा singular तो आर की जगह अभी सबब कर सकते हैं खुद से ठीक है तो आसा करते हैं कि infinity जीरंड यदे किसी सेंटेंस में सब्जेट का रोल प्ले करें तो इसके साथ वर्ब यूज करें किया जाता है इसका concept आपका clear हो चुका होगा कोई भी क्लॉज या सेंटेंस यदे किसी भी सेंटेंस में सब्जेट का रोल प्ले करें तो उसके साथ हम लोग कैसा वर्ब यूज करते हैं इसका concept भी आपका clear होच चुका होगा तो आईए अब यहां से थोड़ा सा आगे निकलते हैं लोग और कुछ आगे की चीज़ों को सीखना सुरू करते हैं अब यहां पर आते हम लोग indifferent pronoun क्या होता है और इनका concept क्या है इनको हम लोग सीखें जैसा कि पिछले classes में अब तक के classes में हम लोगों ने कई चीजों को सीखा जैसे कि distributed pronoun को सीखा demonstrative pronoun को सीखा distributive यह इच एवरी इदर नीदर को सीखा उसके बाद हम लोगों ने demonstrative डैट इस इस दिज दोज को आज ही के class में सीखा अब इसके बाद सीखें indifferent pronoun का है ठीक है तो ऐसा कोई भी वर्ट जिसके लास्ट में one body या थिंग लगा हो इनके अलावा भी और भी बहुत सारे ऐसे वर्ड है जो इन डिफरेंट प्रणावन होते हैं जैसे कि all ठीक है अब इनको थोड़ा सीखें जैसे कि proper noun होता है common noun होता है ठीक है तो common noun के बदले में जो हम लोग pronoun use करते हैं common noun के बदले में सामाने तोर पे हम लोग जो प्रणावन यूज करते हैं उसको हम लोग कर सकते हैं indifferent pronoun ठीक है दूसरे आसान से सब्दों में हम लोग समझने का प्रयास करें तो हम लोग कर सकते हैं कि ऐसा कोई भी प्रणावन जिससे किसी वे निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बूद नहीं हो उसको हम लोग कहेंगे indifferent pronoun जिससे unknown person या think का हमें पता चले उसको हम लोग कहेंगे indifferent pronoun जैसे हम कहें all are going पता चला सबी लड़की जा रहं कि सभी लड़किया जा रही है कि सभी teachers झा रहे है कि सभी घाय बैळ, बकरियां जा रहे हैं यह हमने पता नहीं चला त्रिक है बात समझ में नहीं आया अब यह डिपेंड करेगा sentence के कॉंटेक्स्ट पे किस कॉंटेक्स्ट में किस रिफरेंस में औल का यूज किया गया है उसके उपर ये सारी चीजें डिपेंड करेंगे ठीक है जैसे कुछ और एक्जामपल ले जैसे कभी-कभी हमारा आपका दर्वाजा कोई ऐसे नौक करता हुआ सुनाई पड़ता है तो समवन से यह पता लग रहा है कि राम है कि सीता है कि मेरा है कि मुहन है कि मुरारी है कौन सा है पता लग रहा है क्या पता नहीं लग रहा है तो ऐसे ही वाड को हम लोग कहते हैं इंडिफरेंट प्रणाउन ठीक है अब बात समझ में आ गई अब यह इंडिफरेंट निया थिंग लगा हो इन सबको मानेंगे in different pronoun ओर in different pronoun यदि किसी भी sentence में subject का रोल प्ले करें तो हम लोग इसको मानते हैं singular और इसके साथ word यूज़ करता है singular फिर से इसको समझ्ये किसी भी sentence में in different pronoun का used यदि sentence के subject के form में किया गया हो तो इसको मानेंगे singular और उसके साथ verb यूज़ करेंगे singular कैसा मानेंगे singular verb कैसा यूज़ करेंगे singular ठीक है चलिए तो यहाँ पर देखिए इसको हम लोग कैसा माने singular और इसलिए इसके साथ यह जो verb का यूज़ कियेंगे यह verb कैसा है तो यह verb भी है singular बात समझ में आ रही है ठीक है चलिए तो आईए अब इन rules पर बेस्ट कुछ question को हम लोग solve करने का प्रयास करें तो इन सारे question को फटप फटप एक बार screenshot लेकर कुछ से solve करने का प्रयास करें तब फिर हम सब लोग साथ साथ यहीं पर इसको solve करेंगे तो आईए अब हम लोग यहाँ पर इनको solve करना शुरू करते हैं और देखते हैं कि इनमें क्या error है यहाँ देखे everybody everybody इसके last में क्या दिखाई दिखाई दिया तो यह हो गया singular verb कैसा लेगा singular तो नो में क्या करें एस लगा दे नो का क्या बन जाएगा no that is question number one के answer की बात करें तो हमारा option क्या बनेगा option a option a बनेगा ठीक है next अगले question में चले everybody fail तो feel की जगा क्या करें feels इसका भी answer क्या बनेगा option number a next the question was so difficult that nobody over nobody के साथ वर की जगा क्या यूज करेंगे वाज का यूज करेंगे next everybody इस देखे everybody में आए पोस्ट आफिस लगा हुए तो यह पोस्ट आफिस लगने से यह प्लूरल नहीं बन जाता है ठीक है ठीक है everybody यहां भी है everybody business is तो देखे everybody business यह group of words हो गया clause का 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 सब्सक्राइब कर लिए clause यह clause और clause इस वाप का subject हो गया subject जैसे हुआ तो यह हो गया singular वह लेका से लिए जो वर्ब की वेन है और यह इसमें यहां पर कहीं कोई एरर नहीं है तो question no.4 के answer के लिए हम लोग बात करें तो हमारा answer क्या बनेगा option number D that is no error ठीक है चलते यहां से आगे कुछ और concept को हम लोग सीखने का समझने का प्रयास करते हैं तो अब अगला rule है हमारा majority of तो यह जो majority of का rule है इसके बारे में हम लोगों को थोड़ा सा detail में पढ़ने की समझने की जरूरत होती है ठीक है तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे अपने अगले क्लास में ठीक है कहां पढ़ेंगे हम लोग अगले क्लास में that is subject or agreement के 6th lecture में ठीक है आज के अपने इस क्लास को हम लोग यह पर sum up करें यह पर conclude करें और आपसे एक request कि यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगता है ठीक है तो इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक सब्सक्राइब और सेर करें और दूसरों से भी करवाएं ठीक है और चु इसके आपको short notes भी provide करा जाते हैं और every week Sunday को आपको इसके लिए practice question भी दिया जाता है so that कि आपने जहां तक कि जो भी concept जिस किसी भी subject में पढ़े हैं उन सबों का आप ज्यादा ज्यादा practice कर सकें और पढ़ाने का हमारा जो approach है उसको आप देखी पा रहे हैं आपको समझ में आना चाहिए समझ में आभी रहा होगा इसमें हम लोग maximum cases में ये परयास करतें कि जो को हम लोग आपके प्राक्टिसेशन में भी देने का प्रयास करते हैं so that कि आप excel हो सकें so that कि आप उस topic में यह जहां तक आपने पढ़ा है उन सबों के concept को आप आसानी से सीके समझ के अपने अंदर adapt कर सकें ठीक है तो आज के अपने इस class को हम यह पर समाप्त करते हैं thank you